नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का fast study planner YouTube channel पर। साथियों, उत्तर प्रदेश विधानसभा सचिवालय आर ओ ए आर ओ 2020 का notification जारी हो चुका है, जो कि 7 दिसंबर 2012 को देर रात जारी हुआ था। इसके ऑनलाइन फॉर्म आज 8 दिसंबर से स्टार्ट है और आप 7 जनवरी तक इसके ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। चलिए देखते हैं इस notification में क्या-क्या लिखा हुआ है, क्या आपकी एग्जाम पैटर्न होगा, क्या-क्या है इसमें देखते हैं अभी। देखिए, ये इसमें प्रक्रिया समझाई हुई है आपके ऑनलाइन फॉर्म की। इसमें दोस्तों यदि सामान्य श्रेणी की फ़ीस लगेगी नौ सौ पचास रुपये और ई डब्ल्यू एस की भी नौ सौ पचास फीस है। आप अपनी अपनी फ़ीस देख सकते हैं इसमें। आपने R O A R O Vidhan Parishad वाला एग्ज़ाम देख ही लिया होगा, लगभग उसी पैटर्न पर इसका भी एग्ज़ाम होने वाला है। ये दोस्तों फ़ोटो और सिग्नेचर का इन्होंने साइज़ दिया हुआ है, किस साइज़ में फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं। ये दोस्तों रिक्त पदों का विवरण है। इसमें संपादक के लिए एक vacancy है, अलग-अलग कैटेगरी वाइज। प्रतिवेदक के लिए चार, समीक्षा अधिकारी की तेरह vacancy है, सात अनारक्षित के लिए, तीन ओबीसी के लिए, दो एससी के लिए, एसटी के लिए कोई vacancy नहीं है और एक ईडब्ल्यूएस के लिए। इसके अलावा देख दोस्तों देखते हैं कि इसमें देखो अपर निजी सचिव की दो vacancy हैं और सहायक समीक्षा अधिकारी की तिरपन vacancy है, जिसमें वाई बाईस अनारक्षित के लिए, चौदह ओबीसी के लिए, ग्यारह एससी के लिए, एक एसटी के लिए और पाँच ईडब्ल्यूएस के लिए। व्यवस्थापन की एक vacancy है, शोध और संदर्भ सहायक की एक vacancy है, सूचीकार की एक vacancy है। इसके अलावा सुरक्षा सहायक पुरुष दस vacancy है इसकी और सुरक्षा सहायक महिला एक vacancy है। टोटल सतासी vacancy पर यह notification जारी हुआ है और रिक्तियों की संख्या घट बढ़ भी सकती है। आरक्षण इसमें उत्तर प्रदेश के मूल निवासियों को मिलेगा। आयु सीमा इसकी 21 से 40 वर्ष है। अब देखते हैं शैक्षणिक अर्हता, एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें क्या-क्या है। संपादक के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की साहित्य अथवा किसी सामाजिक विज्ञान में स्नातकोत्तर की उपाधि पीजी डिग्री होनी चाहिए आपके पास। चलिए दोस्तों देखते हैं समीक्षा अधिकारी। समीक्षा अधिकारी की आपको सिंपल ग्रेजुएट यदि आप हैं, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की स्नातक उपाधि या राज्य या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई आहारता, यदि आप सिंपल ग्रेजुएट हैं तो आप समीक्षा अधिकारी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये दोस्तों अपर निजी सचिव, इसमें आपके पास स्टेनो आनी चाहिए, ये भी सिंपल ग्रेजुएट के लिए है। ये दोस्तों समीक्षा अधिकारी। और अब देखते हैं सहायक समीक्षा अधिकारी। सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए भी आपको ग्रेजुएट होना चाहिए और ओ लेवल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। यदि आप सहायक समीक्षा अधिकारी का अप्लाई करते हैं फॉर्म तो आपको ओ लेवल का डिप्लोमा चाहिए और आपकी टाइपिंग टेस्ट भी हो होगा। और यदि आप समीक्षा अधिकारी के लिए अप्लाई करते हैं तो आप ना ही तो आपको ओ लेवल चाहिए और ना ही आपके पास टाइपिंग होगी आपकी। आप सिर्फ सिंपल ग्रेजुएट के बेस पर समीक्षा अधिकारी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सुरक्षा सहायक पुरुष, इसके लिए आप बारहवीं पास होने चाहिए। आपकी लंबाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, वजन उनसठ किलोग्राम होना चाहिए, सीना आपका बिना फुलाए 86 सेंटीमीटर और फुलाकर 91 सेंटीमीटर होना चाहिए। ये सुरक्षा सहायक के, ये महिलाओं के लिए है सुरक्षा सहायक के मानक। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि समीक्षा अधिकारी लेवल एट की जॉब है, सैंतालीस हज़ार छः सौ आपका बेसिक होगा और सहायक समीक्षा अधिकारी लेवल सात की जॉब है जिसमें चवालीस हज़ार नौ सौ आपका बेसिक होगा। सुरक्षा सहायक पुरुष के लिए ये लेवल थ्री की है, इक्कीस हज़ार सात सौ आपका बेसिक होगा। इसके अलावा विधानसभा में कुछ अलग से भी भत्ते मिलते हैं। ये न्यूनतम और अधिकतम आयु दी हुई है। समीक्षा अधिकारी के लिए 21 से 40 वर्ष, लगभग सभी के लिए 21 से 40 वर्ष है, सिर्फ संपादक के लिए 30 से 40 वर्ष है और प्रतिवेदक के लिए 22 से 40 वर्ष है। और ये आयु आपकी 1 जुलाई 2020 से काउंट होगी। आरक्षण इसमें कैटेगरी वाइज डिवाइड है सभी के लिए, आप अपनी कैटेगरी में देख सकते हैं। दोस्तों इसका प्री परीक्षा के लिए अलग आवेदन होगा और मुख्य परीक्षा के लिए अलग दोबारा से आवेदन करना पड़ेगा, जैसा कि आपने विधान परिषद वाली vacancy में भी देखा होगा। अब देखते हैं इसका एग्जाम पैटर्न क्या है।
एग्जाम पैटर्न इसका लगभग विधान परिषद में जो आर ओ ए आर ओ की vacancy निकली थी उसी के जैसा होगा। देखिए ये है प्रारंभिक परीक्षा हेतु परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम। प्रारंभिक परीक्षा में केवल वस्तुनिष्ठ प्रकार का एक प्रश्न पत्र होगा। प्रारंभिक परीक्षा के कुल प्राप्तांक सौ होंगे। दोस्तों सौ नंबर की आपकी परीक्षा होने वाली है और इसमें दो घंटे का आपको टाइम मिलेगा, दो घंटे का। तो आप इसे देख सकते हैं, इसमें दो पोर्शन होंगे, सामान्य अध्ययन और सामान्य हिंदी। पचास क्वेश्चन इसमें जीएस के आएंगे और पचास हिंदी के आएंगे। टोटल सौ क्वेश्चन आपको दो घंटे में करने हैं। ये आपकी प्री परीक्षा है और प्री परीक्षा सभी पदों के लिए एक होगी, केवल सुरक्षा सहायक पुरुष और सुरक्षा सहायक महिला को छोड़कर और सभी पदों के लिए एक प्री परीक्षा होगी और सुरक्षा सहायक पुरुष के लिए और महिला के लिए एक परीक्षा होगी। इसके बाद मेंस सबका अलग अलग होगा। ये दोस्तों इसका syllabus है, वही इसका आप syllabus मान सकते हैं जो यूपीपीसीएस का प्री का होता है, जिसमें कि सामान्य विज्ञान, भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राजतंत्र, अर्थव्यवस्था एवं संस्कृति, भारतीय कृषि वाणिज्य एवं व्यापार, जनसंख्या, पर्यावरण एवं नगरीकरण, भारतीय परिप्रेक्ष्य में विश्व भूगोल, भारत का भूगोल एवं प्राकृतिक संसाधन, अद्यतन राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्वपूर्ण घटनाएं, साम, सामान्य बौद्धिक क्षमता। ये दोस्तों जीएस का syllabus है। और अब देखते हैं हिंदी का syllabus. हिंदी में दोस्तों पचास क्वेश्चन आएंगे, दस आपके विलोम शब्द से होंगे, दस वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि से, दस अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से, दस तत्सम और तद्भव और दस पर्यायवाची। तो इसमें आपका व्याकरण नहीं पूछा जाएगा प्री परीक्षा में, इसमें सिर्फ आपके विलोम शब्द, वाक्य शुद्धि और ये पर्यायवाची, तत्सम तद्भव, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ये सभी क्वेश्चन आएंगे। मुख्य परीक्षा दोस्तों सभी के लिए अलग अलग है। चलिए हम देखते हैं आरओ और एआरओ के लिए क्या है। समीक्षा अधिकारी, समीक्षा अधिकारी की मुख्य परीक्षा बिल्कुल आपकी विधान परिषद जैसी है। इसमें जीएस का प्रथम प्रश्न पत्र होगा और द्वितीय प्रश्न पत्र सामान्य हिंदी का होगा। जीएस का प्रश्न पत्र में 140 क्वेश्चन होंगे और दो घंटे आपके पास समय होगा। और हिंदी के प्रश्न पत्र में 60 प्रश्न होंगे और इसके लिए एक घंटा आपके पास होगा।
ये दोस्तों मेंस का syllabus है इसका, ये जीएस का syllabus है और ये हिंदी का syllabus है। हिंदी में आपसे सिर्फ विशेष्य और विशेषण इसमें अलग पूछा जाएगा, वरना प्री जैसा ही है, दस दस क्वेश्चन है सभी के। ये अपर निजी सचिव का syllabus है। हिंदी पचास प्रश्न की, जीके पचास प्रश्न और रीजनिंग पचास प्रश्न, डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे और दो घंटे में आपको करने हैं ये। ये है दोस्तों सहायक समीक्षा अधिकारी का syllabus. इसमें आपको ये syllabus भी लगभग बिल्कुल समीक्षा अधिकारी जैसा ही है। 140 जीएस के प्रश्न और 60 प्रश्न हिंदी के, और इसमें आपकी टाइपिंग भी होगी सहायक समीक्षा अधिकारी में। ये दोस्तों सुरक्षा सहायक का syllabus है। इसमें आपसे 50 प्रश्न हिंदी के, 50 जीएस के और 50 रीजनिंग के, डेढ़ सौ क्वेश्चन दो घंटे में पूछे जाएंगे। यही दोस्तों इसका syllabus है। तो ये 8 दिसंबर से दोस्तों फॉर्म भरे जा रहे हैं, आप इन्हें 7 जनवरी तक भर सकते हैं। तो यदि आपको हमारी वीडियो से कुछ फ़ायदा हुआ हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल पर आपको गवर्नमेंट जॉब vacancy की पल पल की खबर दी जाती है। धन्यवाद दोस्तों।